दोस्तों, गर्भावस्था के आखिरी नौवें महीने में जब आप डॉक्टर के पास जांच के लिए जाएंगी तो आपके डॉक्टर्स आपका इंटरनल चेकअप करके बता देंगे कि आपके cervix यानी कि bachchedani ka muh खुला है या फिर नहीं, या इसे खुलने में कितना और समय लगेगा। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप घर बैठे ही जान पाएंगी कि आपके बच्चेदानी यानी कि cervix का मुंह अभी खुल चुका है या फिर नहीं और ये कितना खुला है। तो जानने के लिए वीडियो को जरूर देखिएगा एंड तक। साथ ही चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो दोस्तों, pregnancy के आखिरी हफ्तों में जब आपकी बॉडी डिलीवरी के लिए तैयार हो रही होती है, उस दौरान बॉडी में कुछ ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं जिनसे आप आसानी से आइडिया लगा सकती हैं कि आपके cervix यानी कि bachchedani ka muh खुल चुका है। तो चलिए अब जान लेते हैं कि वे कौन-कौन से लक्षण हैं। सबसे पहला लक्षण है शिशु का नीचे की ओर आ जाना। जब आपको लगे कि शिशु पेट के नीचे के हिस्से में आ चुका है और पेट का ऊपर का हिस्सा खाली हो चुका है, लेकिन पेट के नीचे के हिस्से में लगातार दबाव महसूस हो और शिशु के नीचे की ओर खिसक जाने की वजह से नीचे के पोर्शन यानी कि वजाइना पर काफी ज्यादा दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से आपको वजाइना में दर्द भी महसूस होने लगता है। आपको ऐसा लगे कि बच्चा आपके दोनों टांगों के बीच योनि में आ चुका है और इस दौरान आपको ऐसा लगेगा कि आप अगर चलेंगी तो बच्चा नीचे की ओर गिर जाएगा। तो ऐसा इसी वजह से लगता है क्योंकि बच्चे के दबाव की वजह से cervix का मुंह खुलना शुरू हो चुका है। दूसरा लक्षण है व्हाइट डिस्चार्ज में बदलाव दिखना। अगर आपको प्राइवेट पार्ट से निकलने वाले व्हाइट डिस्चार्ज में बदलाव महसूस होने लगे, अगर आपको पहले के मुकाबले अधिक व्हाइट डिस्चार्ज महसूस होने लगे और ये व्हाइट डिस्चार्ज पहले के मुकाबले ज्यादा गाढ़ा नजर आए या फिर सफेद चिपचिपा बलगम की तरह हो, चिपचिपे द्रव के साथ ब्लड की धारियां दिखने लगे और ब्लड के मिलने से इसका रंग हल्का गुलाबी भी हो सकता है, तो इस प्रकार के डिस्चार्ज को म्यूकस प्लग कहते हैं, जो कि pregnancy के आखिरी दौर में बच्चेदानी के मुलायम होने की वजह से बाहर की ओर निकलने लगता है। और अगर आपको इस तरह का डिस्चार्ज महसूस होता है तो आपको समझ जाना है कि आपकी बच्चेदानी यानी कि cervix का मुंह खुलना स्टार्ट हो चुका है। तीसरा लक्षण है पेट के निचले हिस्से में दर्द होना। जब cervix का मुंह धीरे-धीरे खुलने लगता है तो पेट के निचले हिस्से में दबाव और दर्द महसूस होने लगता है। इस दौरान होने वाला दर्द पीठ के निचले हिस्से से शुरू होकर पेट के निचले हिस्से की ओर फैलने लगता है। दोस्तों, वैसे तो pregnancy की तीसरी तिमाही से ही फॉल्स लेबर पेन्स होने शुरू हो जाते हैं, लेकिन नकली और असली लेबर पेन्स में यही फर्क होता है कि नकली लेबर पेन्स की टाइमिंग बहुत कम होती है, यानी कि जो उनकी टाइमिंग्स है वो 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट तक रह सकती है। लेकिन इस तरीके के दर्द के दौरान पेट कड़क तो होता है, लेकिन जब आप अपनी पोजीशन बदलती हैं तो ये दर्द गायब हो जाता है।
और इस दौरान दर्द सिर्फ पेट के निचले हिस्से में ही होता है। लेकिन दोस्तों, जब डिलीवरी के समय असली लेबर पेन स्टार्ट होते हैं तो इनकी टाइमिंग ज्यादा होती है और इस दौरान होने वाले कॉन्ट्रैक्शंस यानी कि संकुचन लगातार होते हैं और इस प्रकार का दर्द पोजीशन बदलने से भी ठीक नहीं होता है। तो इसका यही मतलब है कि आपकी cervix यानी कि bachchedani ka muh ओपन होना शुरू हो चुका है। तीसरा है पानी का रिसाव होना। जैसा कि आप सबको ही पता है कि पूरी pregnancy के दौरान शिशु एमनियोटिक फ्लूइड यानी कि पानी की थैली में रहता है। pregnancy के आखिरी समय में जब वाटर ब्रेक होता है तो ये पानी रिसाव के साथ बाहर आता है और ये बिल्कुल पानी की तरह दिखता है और इसमें किसी भी प्रकार की कोई स्मेल नहीं होती। pregnancy के आखिरी समय में पानी की थैली कभी भी फट सकती है और अगर अपनी pregnancy के अंतिम समय में आपको योनि से पानी की तरह रिसाव महसूस होता है तो आपको समझ जाना है कि आपकी पानी की थैली फट गई है और ऐसे में आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि ये एक इमरजेंसी सिचुएशन हो सकती है और ये लक्षण भी bachchedani ka muh खुलने का लक्षण है। तो दोस्तों, इनमें से एक भी लक्षण अगर आपको अपने अंदर महसूस होता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना है और आपके डॉक्टर आपका फिंगर टेस्ट करेंगे और ये पता लगा लेंगे कि आपके bachchedani ka muh कितना खुला है या फिर डिलीवरी में अभी कितना समय है। तो दोस्तों, वीडियो को समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।